आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे 28 अक्टूबर 2023 की पांच बड़ी अपडेट के बारे में। तो आप इस वीडियो को इससे पूरा जरूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसे जरूर दबाएं ताकि कोई भी नई वीडियो मेरी तरफ से आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की पहली बड़ी अपडेट के बारे में बात करते हैं और आपके लिए ग्रेड कार्ड अपडेट कर दिया गया। लास्ट अपडेट जो ग्रेड कार्ड की आई थी वो 20 अक्टूबर 2023 को आई थी, यानी कि 20 अक्टूबर के बाद 28 अक्टूबर आज आपके लिए ग्रेड कार्ड को अपडेट किया गया है। तो आप अपना ग्रेड कार्ड चेक कर सकते हैं। इससे पहले अगर आपका theory exam result, revaluation, assignment या फिर प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट किसी का भी रिजल्ट आया है तो आप चेक कर सकते हैं कि ग्रेड कार्ड में उसको अपडेट किया गया या फिर नहीं। कुछ स्टूडेंट की ये भी शिकायत थी कि ग्रेड कार्ड उनका ठीक तरीके से नहीं खुल पा रहा है, तो हो सकता है कि कुछ किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम आ रही हो आपके ग्रेड कार्ड में या फिर आपने कोर्स कोड सही तरीके से ना डाला हो, तो उनको सही तरीके से डालकर आप फिर से चेक करेंगे। वरना एक बार अपना जो गूगल क्रोम है या गूगल जिस पर भी आप खोल रहे हैं, किसी, किसी ब्राउज़र पर अगर आप खोल रहे हैं तो उसको एक बार रिफ्रेश करके अगर आप दोबारा से चेक करेंगे तो हो सकता है कि वो समस्या चली जाए। आपके लिए आज 28 अक्टूबर को ग्रेड कार्ड अपडेट किया गया है। इसके लिए आज रिवैल्यूएशन का रिजल्ट भी अपडेट किया गया। जून 2023 के एग्जाम का रिवैल्यूएशन का फॉर्म जिस भी स्टूडेंट ने भरा था उनके लिए रिवैल्यूएशन के रिजल्ट की अपडेट पूरे लगभग 10 दिन बाद आपके लिए जारी की गई है। लास्ट अपडेट जो आई थी वो 20 अक्टूबर को आई थी और आज 28 अक्टूबर को आपके लिए नई अपडेट रिवैल्यूएशन के रिजल्ट की आई है। इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर से आप अपना रिवैल्यूएशन का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और जून 2023 के एग्जाम रिजल्ट की आज एक और अपडेट आपके लिए जारी की गई 28 अक्टूबर 2023 को, यानी कि जिन भी स्टूडेंट का जून 2023 के एग्जाम का कोई सब्जेक्ट ऐसा है जिसका रिजल्ट आना रहता है तो वो एक बार फिर से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, क्योंकि एक बार फिर से आपके लिए जो जून 2023 का स्टेटस है उसको अपडेट कर दिया गया है। डेट के बारे में बात करते हैं और आपके लिए दिसंबर 2023 के एग्जाम की फाइनल DATESHEET रिलीज कर दी गई है। आज सुबह सुबह मैंने आपके लिए इसके ऊपर वीडियो बनाई थी जिसके बारे में मैंने आज पूरी जानकारी दी थी कि आपके लिए जो फाइनल DATESHEET है दिसंबर 2023 के एग्जाम की वो रिलीज कर दी गई है। इस DATESHEET में जो खास बात है वो ये है कि आपके 1 दिसंबर 2023 शुक्रवार के दिन के एग्जाम शुरू हो रहे हैं और जो खत्म होंगे एग्जाम वो आपके 9 जनवरी 2024 तक होंगे। यानी कि पिछली जो कुछ डेट शीट्स आई थी जिनमें 5 जनवरी लास्ट डेट बताई गई थी उसको एक्सटेंड कर दिया गया और 9 जनवरी 2024 अब आपके लिए जो नई डेट्स हैं वो हैं, यानी कि कुल मिलाकर 31 दिन आपके एग्जाम जो है वो चलने वाले हैं। बीच में कोई छुट्टी पड़ रही है, जैसे क्रिसमस डे है, संडे है, तो उनको हटा दिया गया है और 1 दिसंबर से लेकर 9 जनवरी तक आपके एग्जाम चलेंगे। अगर आपने अभी तक DATESHEET को डाउनलोड नहीं किया है तो इग्नू के डाउनलोड सेक्शन में भी आपको DATESHEET मिल जाएगी और मेरे telegram channel chauhan videos YT पर भी आपको ये DATESHEET मिल जाएगी। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और December 2023 के एग्जाम के ऊपर एक और अपडेट है। अब आप अपना एग्जामिनेशन फॉर्म 10 नवंबर 2023 6 बजे तक विदाउट लेट फीस अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। अभी तक क्या था, 22 अक्टूबर तक विदाउट लेट फीस, उसके बाद पाँच सौ रुपये की लेट फीस, 27 अक्टूबर के बाद ग्यारह सौ रुपये की लेट फीस। अब इसको हटा दिया गया है और 10 नवंबर 2023 तक आप 6 बजे तक विदाउट लेट फीस अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही।